केंद्र सरकार अग्निपथ नामक एक नई योजना की घोषणा करने के लिए तैयार है, जिसके तहत युवा तीन साल की अवधि के लिए सेना में शामिल होंगे और देश की सेवा करेंगे। यह योजना रक्षा बलों के खर्च और आयु प्रोफ़ाइल को कम करने की दिशा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रमुख सुधार का एक हिस्सा है। शीर्ष सरकारी सूत्रों ने इंडिया टुडे को सूचित किया कि युवा अग्निपथ प्रवेश योजना के माध्यम से सेना में शामिल होंगे और उनके कार्यकाल के दौरान उन्हें अग्निवीर के रूप में जाना जाएगा। सेनाएँ कार्यक्रम पर सरकार के सामने अंतिम प्रस्तुति दे रही हैं, जो उन्हें नागरिक नौकरियों के लिए दूसरों को रिहा करते हुए अग्निपथ के बीच सर्वश्रेष्ठ प्रतिभा को बनाए रखने का विकल्प देगी। सैन्य प्रशिक्षित युवाओं को अपने पाले में लेने के लिए कॉरपोरेट घराने भी सरकार के संपर्क में हैं। कोविड महामारी के कारण पिछले दो वर्षों में सशस्त्र बलों में सैनिकों के लिए भर्ती चक्र में भारी कटौती की गई है। आधिकारिक रिकॉर्ड दिखाते हैं कि वर्तमान में रक्षा बलों में एक दशमलव दो पाँच लाख रिक्तियाँ उपलब्ध हैं, जबकि अंतिम योजना की रूपरेखा का खुलासा होना बाकी है। मूल अवधारणा तीन साल की निश्चित अवधि के लिए सामान्य और विशेष दोनों तरह के कर्तव्यों के लिए सैनिकों को लाने की थी। यह सशस्त्र बलों में स्थायी भर्ती की पहले की अवधारणा से एक बदलाव होगा, जिसमें सैनिक अलग अलग समय के लिए सेवा करते हैं। भर्ती के लिए जलग्रहण क्षेत्रों का भी काफी विस्तार किया जा सकता है। तीन साल के अंत में अधिकांश सैनिकों को ड्यूटी से मुक्त कर दिया जाएगा और उन्हें आगे के रोजगार के अवसरों के लिए सशस्त्र बलों से सहायता मिलेगी। कई निगम ऐसे प्रशिक्षित और अनुशासित युवाओं के लिए नौकरी आरक्षित करने में भी रुचि लेंगे जिन्होंने अपने देश की सेवा की है। सशस्त्र बलों द्वारा प्रारंभिक गणना में वेतन, भत्तों और पेंशन में बचत में हजारों करोड़ का अनुमान लगाया गया था। यदि काफी संख्या में सैनिकों को कर्तव्य अवधारणा के दौरे के तहत लिया जाता है, भर्ती किए गए युवाओं में से सर्वश्रेष्ठ को भी रिक्तियों के उपलब्ध होने की स्थिति में अपनी सेवा जारी रखने का अवसर मिल सकता है।